हेलो दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में हम लोग physics का लॉन्ग क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग का क्वेश्चन कह रहा है कि gauss नियम का प्रयोग कर अनंत विस्तार के आवेशित चादर के कारण वैद्युत तीव्रता का व्यंजक प्राप्त करें, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग डायग्राम ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है कि एक आवेशित चादर ले लिया है, ठीक है। यानी कि ये आवेशित चादर है, यानी यहाँ पे क्या कह रहा है, gauss नियम का प्रयोग कर। तो gauss नियम के अनुसार होता है क्या, कोई भी अगर आवेशित चादर हो या आवेशित कोई भी तार हो उसको हम लोग पृष्ठ के अंदर रखते हैं। तो इसीलिए मैंने एक बेलनाकार पृष्ठ बना लिया है, ठीक है, जिसकी लंबाई टू एल है। यहाँ पे हम लोग आधा एल मान सकते हैं, यहाँ से यहाँ तक, और यहाँ से यहाँ तक हम लोग एल मान सकते हैं। तो पूरी लंबाई हम, हम लोग का हो गया चादर का कितना, टू एल, ठीक है। यहाँ से हम लोग का गुजरता है डी ई, यानी कि वैद्युत तीव्रता। तो इसे हम लोग प्रूव्ड कैसे करेंगे, तो स्टेप वन में हम लोग चलेंगे तो हम लोग लिखेंगे पृष्ठ आवेश घनत्व। तो आप लोग के दिमाग में आ रहा होगा कि पृष्ठ आवेश घनत्व क्या होता है। तो पृष्ठ आवेश घनत्व का मैं आप लोग को परिभाषा बता देती हूँ। तो इसका परिभाषा होता है कि प्रति एकांक क्षेत्रफल पर आवेश का क्या होता है, आवेश का मान हम लोग का पृष्ठ आवेश घनत्व कहलाता है। पृष्ठ आवेश घनत्व का हम लोग सिग्मा से डिनोट करते हैं। तो सिग्मा इक्वल टू हो जाएगा क्यू अपॉन ए। तो अगर हम लोग क्यू का मान निकालना है तो सिग्मा इंटू ए हो जाएगा, ठीक है। इसी से हम लोग को आगे बढ़ना है। तो अगर हम लोग अब चलेंगे स्टेप टू में, ठीक है। स्टेप टू सॉरी स्टेप टू में है कि आवेशित चादर के कारण P पर तीव्रता। तो यहाँ पे हम लोग मान सकते हैं P, ठीक है। आप लोग कुछ भी मान सकते हैं, P Q R S कुछ भी मान सकते हैं, ठीक है। तो मैंने मान लिया है P। तो P पर तीव्रता हम लोग का क्या हो जाएगा, D phi equal to E D A cos theta. यह एक फॉर्मूला है, आप लोग को याद रखना ही पड़ेगा, ठीक है। यानी कि ये किस चीज का फॉर्मूला है, वैद्युत फ्लक्स का है, ठीक है। यानी कि हम लोग यहाँ पे छोटा सा एक क्या लिए हैं, पृष्ठ लिए हैं, यह इसका ही फॉर्मूला है वैद्युत फ्लक्स जिसे हम लोग कहते हैं, ठीक है। तो अगर हम लोग बड़ा पृष्ठ के लिए अगर हम लोग निकालेंगे, ये क्या है, छोटा पृष्ठ, तो हम लोग बड़ा पृष्ठ के लिए निकालेंगे तो उसके लिए हम लोग को समाकलन करना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ने समाकलन किया है, तो डी फाई इक्वल टू हो जाएगा फाई ई इक्वल टू समाकलन E D A cos theta, ठीक है। तो फाई ई इक्वल टू हो जाएगा ई समाकलन डी ए कॉस थीटा, यानी कि ई हम लोग का क्या हो जाता है, कांस्टेंट हो जाता है, ठीक है। इसीलिए हम लोग का ई समाकलन से बाहर निकल गया है।
उसके बाद हम लोग अब अगला स्टेप क्या हो जाएगा कि फाई ई हो जाएगा इक्वल टू ई समाकलन डी ए वन, यानी वन क्यों हुआ? क्योंकि कॉस ज़ीरो डिग्री का मान हो जाएगा वन। तो आप लोग के माइंड में ये सवाल हुआ होगा कि ज़ीरो डिग्री कैसे आया, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो डी ई है यानी विद्युत तीव्रता है, इसकी जो ये पथ है और जो थीटा का जो पथ है वो एक ही रेखा पर है, जिसके कारण हम लोग का कोई कोण नहीं बन रहा है, इसीलिए हम लोग का जो कोस थीटा हो जाएगा उसका मान हम लोग का हो जाएगा ज़ीरो डिग्री। तो ज़ीरो डिग्री का मान होता है कॉस ज़ीरो डिग्री का मान होता है वन। तो आगे चलते हैं कि फाई ई इक्वल टू हो जाएगा ई समाकलन डी ए, वन से अगर मल्टीप्लाई करेंगे यानी कि गुना करेंगे लोगों तो जितना है उतना ही होगा, ठीक है। तो स्टेप अब हम लोग स्टेप थर्ड में चलते हैं। तो स्टेप थर्ड में हम लोग क्या करेंगे, गॉस के नियम से, तो जो हम लोग का ऊपर में लिखा हुआ है उसी तरह से यहाँ पे हम लोग पहले लिख देंगे। फाई ई इक्वल टू हो जाएगा ई समाकलन डी ए। तो फाई ई का मान हम लोग जानते हैं कि गॉस के नियम से फाई ई इक्वल टू होता है क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, ठीक है। तो फाई ई के जगह में हम लोग क्यू अपॉन एप्सिलॉन not लिख सकते हैं। उसके बाद हो जाएगा कि ई समाकलन डी ए का होता है, जब हम लोग इस समाकलन को हटाते हैं तो हम लोग का हो जाएगा ए। अब इसको क्या करना है, हमको मल्टीप्लाई करना है और डिवाइड करना है। तो यहाँ पे हम लोग समझते हैं कि मैंने इसे कैसे किया, यहाँ पे आया, ठीक है। तो Q upon epsilon naught equal to E A, अगर ई को हम लोग यहाँ पे रखते हैं तो हम लोग का हो जाएगा Q upon epsilon naught A, ठीक है। इस यहाँ पे गुना में है, इधर आ जाएगा तो भागा में, ठीक है, हो गया ना। तो इसी को मैंने इस तरह से लिखा है, पहले ई लिख दिया है, उसके बाद क्यू अपॉन ए को पहले भी लिख सकते हैं बाद में भी, ठीक है। तो मैंने इसे पहले ही लिख दिया है, तो इस तरह से लिख सकते हैं ए अपॉन यानी कि ए इंटू एप्सिलॉन not. तो यहाँ पे मैंने उसी तरह से यहाँ पे लिखा है, ठीक है। उसके बाद हो जाएगा ई इक्वल टू, हम लोग को हम लोगों ने निकाला था क्यू इक्वल टू क्या निकाला था, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, क्यू इक्वल टू हम लोग का निकला था सिग्मा ए, तो हम लोग क्यू की जगह में सिग्मा ए लिख सकते हैं। तो क्यू के जगह में हम लोगों ने सिग्मा ए लिख दिया। उसके बाद जो है हम लोग का ए एप्सिलॉन not उसको यहाँ पे लिख देंगे। यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग का क्या क्या कट रहा है, ए से ए हम लोग का कट जा रहा है, तो इसको हम लोग काट देना है। उसके बाद हम लोग का आ गया E equal to sigma upon epsilon naught, ये हम लोग का निकल गया आंसर, यानी कि ये हम लोग का क्या हो गया, तीव्रता का व्यंजक।
ये हम लोग का प्रूव्ड हो चुका है। दोस्तों, ये हम लोग का पाँच नंबर में पूछता है, ठीक है। ये हम ये जो हम करा रहे हैं ये लॉन्ग क्वेश्चन आंसर है। इस तरह के अपडेटेड वीडियो पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इससे भी बेहतरीन और भी जो भी है लॉन्ग क्वेश्चन उसको मैं इसी चैनल पर लेके आऊंगी, ठीक है। अगर आपको सभी वीडियोस देखना है तो आप आई बटन पे जाके, यानी आई बटन पे क्लिक करेंगे, उसमें आप लोगों को प्लेलिस्ट का ऑप्शन आएगा, उसमें से आप लोग जाके सभी वीडियोस को देख सकते हैं। तो ये वीडियो देखने के लिए आप लोगों को thank you so much. अगर समझ में आए तो प्लीज कमेंट कर देना जरूर।